माता जी, आपका पूरा नाम क्या है?
मेरा नाम घर का पेट तो कुंता मेरे को बुलाते थे।
और
मेरा असली नाम जो है शकुंतला है।
शकुंतला जी, जब भारत पाकिस्तान का बंटवारा हुआ उस समय आप कितने साल की थीं और कहाँ पर रहती थीं और कितने लोग आपके परिवार में वहाँ पर थे?
हाँ, देखिए, मैं कोई 14-15 साल की थी और मेरे यहाँ मेरा फादर मदर, एक बड़ी सिस्टर की शादी हो गई थी, वो दिल्ली रहते थे। मेरा बड़ा ब्रदर रिसेंटली 2-4 महीने पहले दिल्ली पोस्टिंग हुई। तो बाकी हम दो भाई बहन, दो मेरे भाई और दो मेरी बहन, मैं और मेरी बहन मेरे से 2-2.5 साल बड़ी है, वो हम चार आदमी रहते थे, चार बच्चे, मेरे फादर, मेरी मदर।
ये कहाँ पर रहते थे वहाँ?
रावलपिंडी कॉलेज रोड पे हमारी कोठी थी, गार्डन कॉलेज रोड।
तो जब ये बंटवारे का शोर शराबा होने लगा तब वहाँ पर आप लोगों पे क्या बीता था?
हाँ जी, हम लोग बहुत परेशान थे। मैं फादर तो छोड़ो और मेरे ब्रदर भी नहीं परेशान ज़्यादा हुए, लेकिन मेरी मदर और वो कि बच्चों को कहीं भेज दो, बच्चों को भेज दो। अल्टीमेटली हम लोग एक 15 दिन के अंदर अंदर चले आए थे।
जब वहाँ पर आप जब ये हल्ला गुल्ला शुरू हुआ तो आपने अभी थोड़ा बताया था कि भाई हम किसी और के घर में जाके रहते थे हमारी।
हाँ, वो हम नहीं रहते थे। हम जब चले आए थे तो अकेलेपन हो गया, तो तब ज़्यादा हल्ला गुल्ला हो गया, तो वो मेरे फादर के कंटोनमेंट सेफ है तो मिलिट्री के वो पोस्टिंग थी, तो उनके घर मेरी मदर फादर चले गए थे।
तो जब आप लोगों का एकदम हल्ला गुल्ला मचा था तो आपने बताया कि वो हम लोग मतलब मिलिट्री वाली ट्रेन में बैठ के आए और जब हमारी वो पूरी बात बताइए।
वो मिलिट्री के हम लोग तो खुद आ गए थे, वहाँ रहे। मेरी मदर जो मिलिट्री ट्रेन में और मिसेस तलवार मिलिट्री ट्रेन में बैठे, उनके दो बच्चे थे। तो जब पाकिस्तान बॉर्डर ख़त्म हुआ, लुधियाना आए, तो तब सब अनाउंसमेंट मिलिट्री वालों ने करी कि अब सेफ प्लेस में आ गया, कुछ पानी पीना, कुछ जो भी आपका मन है, आधे घंटे के लिए आप बाहर आ जाइए, फ्रेश हो जाइए। तो सब ने अपना हाथ मुँह धोइए और पानी पिया, उसमें इधर के इंडियन ने पॉइजन डाला हुआ था। वो उनके बच्चों को और मेरी मदर को पॉइजन हो गई। वो खैर मिलिट्री के डॉक्टर भी साथ थे, उसी वक्त उनको वॉमिटिंग हुई तो उन्होंने दवाइयाँ दी, तबीयत उनकी संभल गई, पर बहुत वीक हो गई,
जब ये बंटवारा हो रहा था तो परिवार में किस तरीके की दहशत का माहौल था, किस तरीके से आप लोग डरे हुए थे?
बहुत ज़्यादा डरे हुए थे। देखिए, मेरी मदर इन लॉ ने बताया कि तब मेरी शादी नहीं हुई थी, वो चकवाल में रहते थे, तो उनके पेट्रोल पंप भी थे मेरे फादर इन लॉ के। तो किसी को मट्टी का तेल राशन हो गया था, तो राशन में राशन की चीज़ टाइम देते हैं, तो किसी को कब मिला होगा जितना राशन पा, तो वो लोग 4-5 लोग उनके घर उनको मारने आ गए। तो मेरी मदर ने उनके पाँव पड़े पे, भैया मेरे बच्चे हैं, मैंने बच्चे तो भेज दिए सब, तुम्हें क्या चाहिए, मैं तेरे को देती हूँ। उन्होंने कहा हमें 2-3 मट्टी तेल दे दो, तो उन्होंने मट्टी का तेल दे दिया और बड़ी मुश्किल से पीछा छुड़ा।
और ऐसी भी कुछ बातें होंगी जिसमें आप लोगों को डरे थे, कहते थे आप लड़कियों को, महिलाओं को घर में छुपा देते थे।
हाँ, वो एक हफ्ता 15 दिन हमें बिल्कुल कमरे से बाहर नहीं आने दिया। वही नौकर जो होते खाना देते थे, वो ही करते थे, हाँ, चुप हो जाओ, चुप हो जाओ, कोई भी ज़्यादा शोर ना डालो।
तो ऐसा भी आपने बताया कि जब हल्ला गुल्ला मच गया तो आर्मी आ गई थी आपके, आप मिलिट्री वालों को बुला लिया था आपके घर के बाहर।
हाँ जी।
जब वो गोलियां चलने लगी तो वो क्या हादसा था,
तो वो मिलिट्री के डर से वो जो आए थे बंदूकें लेके, वो भाग गए।
वो क्या कहानी थी जो आप बताते हैं अपने बच्चों को भी?
वो ऐसा था कि वो एक्चुअली तो लोगों के घर मारने लूटने आए थे, तो मिलिट्री के डर से वो 10-12 लोग थे, मुसलमान ही थे, वो चले गए फिर डर के मारे, मिलिट्री के डर से।
आपकी फैमिली में कुछ ऐसा हादसा भी हुआ जिसको लेकर के आपको लगता है कि जैसे आपने सुना आपने किसी के मुँह से जब आप यहाँ आ गए कि हमारे कोई रिश्तेदार थे दूर के या कुछ थे वो?
हाँ जी, हाँ जी, मेरी सिस्टर के मामी सास की फैमिली सारी, उसके 3 बच्चे और मामी को तो उन्होंने बड़ी सुंदर थी तो उन्होंने मुसलमानों ने ले लिया। तो बच्चों को दो बच्चों को मार दिया, एक बच्चे को रख लिया। वो किस्सा वो बड़ी देर बड़ी कोशिश गवर्नमेंट ने करी, मेरे फादर ने भी बहुत करी, लेकिन नहीं वो वापस आ सके। उन्होंने शादी कर ली, क्या क्या गंदगी मचाई।
कुछ ऐसा हो जो आपके मन में पुरानी याद हो, जो आप हम लोगों को बताना चाहें, जिसको याद करके आपको आज भी डर लगता है या उस समय का दहशत थी उस समय की?
बस दहशत तो वही है जी कि लोग जो आते थे हर वक्त हमारी मदद डरती रहती थी कि हाय कोई आ गया, हाय कोई आ गया। तो मेरे फादर उनको बहुत हौसला देते थे, नहीं कोई नहीं आया। सारा वक्त वो अपने सामान पैक करवाती रहती थी, मैं ले जाऊंगी ले जाऊंगी, लेकिन कुछ ला नहीं सकते। मेरे फादर जो थे अल्टीमेटली वो राम अवतार जेलम के वो चेयरमैन थे। उन्होंने कहा मेरी डिस्ट्रिक्ट में तो कुछ नहीं है, तो वहाँ कुछ ठीक है, लेकिन वहाँ लोग बहुत फंस गए थे, जा नहीं सके। तो फिर मेरे फादर ने, उनके भी बड़े रिलेटिव थे, स्पेशल मिलिट्री से प्लेन लेके गए, उनको निकाला और कोशिश करी कि जितने प्लेन जा सके उनको निकालो। देखिए मेरे ससुराल में मैं आपको बताती हूँ कि पहले तो सारे दिल्ली चले गए, एक मेरे ब्रदर इन लॉ और उनकी वाइफ और 6 महीने की बच्ची रह गई थी और मेरे फादर इन लॉ। तो अब वो चकवाल में, तो चकवाल डिस्ट्रिक्ट जेल में पड़ता है, सेफ है, सेफ है। रोज़ मुसलमान आते थे, वो अपना घर छोड़ के तो हिंदू जहाँ रहते थे उधर चले गए। तो फिर दिल्ली मेरे हस्बैंड अभी BSc करी हुई थी, स्टूडेंट थे। तो एक दिन काफ़ी हाउस में वो बैठे हुए, तो किसी ने स्पेशल चार्टर्ड प्लेन करा, तो उन्होंने कहा 2 सीटें जा सकती हैं, 2 कम है। तो मेरे हस्बैंड ने वो एक दो सीटें बुक कर ली। घर जल्दी जल्दी आए कि मेरे को पैसे चाहिए, मैंने टिकटें बंद कर दिया। तो वो फिर चकवाल अपने ब्रदर को, अपनी भाभी को, अपने फादर को चकवाल में, ये चकवाल डिस्ट्रिक्ट जेल में। एक्चुअली ये राजीव की फैमिली जो है वो चकवाल को बिलोंग करती।
वो बताओ ना, वो टांगे से लाया एयरपोर्ट तक, उसने मना कर दिया।
हाँ, देखिए वो एक साइकिल वहाँ खड़ा था, तो मेरे हस्बैंड साइकिल लेके अपने घर गए और जल्दी जल्दी उसमें कोई कपड़ा नहीं था। और हाँ, मेरी भाभी जो थी अभी न्यूली मैरिड थी, तो उनको वो प्रेग्नेंट थी, तो यही हुआ कि एक सीट हमें मिली है वहाँ पे जम्मू में, हम जम्मू शिफ्ट हो गए थे खुद से, तो इनको भेज दो, इनको भेज दो। तो उनके कपड़े वो मना कर दिया कि यहाँ सामान नहीं जाएगा। तो हमने 2-3 रैप करके उनके फेंके, तो वो भी रह गए। तो वो एक सूट में दिल्ली एयरपोर्ट पे पहुँचे। आगे हमने उनको इतला कर दी तो मेरे ब्रदर ले गए थे। तो सब हैरान कि आप तब रेडीमेड कपड़े नहीं, कोई दुकानें नहीं होती थी। एक दिन बेचारी ने 2 दिन कैसे काटे, फिर वो दर्जी कोई मिल गया तो उसके कपड़े 2 सूट मिले, तब गुजर कर। सब देखिए घर पर ऐसे सजे सजाए हाथ छोड़ के आए। ये है कि कैश पहले शिफ्ट कर दिया था मेरे फादर।
आप या आपके आसपास कोई ऐसा व्यक्ति है, कोई ऐसा परिवार है जिसने विभाजन का दंश झेला, उस पीड़ा को देखा, सहा, तो आप उसके अनुभवों को भी Panchjanya के साथ साझा कर सकते हैं, जिसे हम इस श्रृंखला का हिस्सा बनाएंगे। आप हमें हमारे ईमेल आईडी vkv.panchjanya@gmail पर संपर्क कर सकते हैं, उसके बारे में जानकारी दे सकते हैं और अगर चाहें तो उनके वीडियो बनाकर इसी ईमेल आईडी पर भेज सकते हैं। ईमेल आईडी एक बार फिर देखिए, vkv.panchjanya@gmail.com।